टीम इडिया का हो रहा बंटा था, नहीं लगा पा रहे है रोहित बेड़ा पार, नहीं कप्तान की उठ रही मांग, पांडिया बुम्रा का आ रहा ना, व्यू ब्रिकेट को अगर लाना पट्री पर, बीसी सियाई को अनुभव पर करना होगा निर्भर, किंग को फिर से देना होगा भार, तब ही भारतीय टीम कर पाएगी पलटवार, टीम इडिया के प्रदर्शन के अगर बात करें, तो एश्या कप 2022 से वॉल्ल कप 2022 तक काफी निराशा जनक रहा, खास करें इन दो वले टौनमेंट में टीम इडिया के खराब प्रदर्शन पर बीसी सियाई काफी न ऐसे में अगर आगे के मुकाबले में टीम इडिया का प्रदर्शन ठीक नहीं रहता है, तो अगली बारी रोईत शर्मा की हो सकती है, इसकी पूरी संबाबना है कि उन पर बीसी सियाई की गाज गिरे, ऐसे में आज हम बात करेंगे टीम इंडिया के सफल कप्तानों में रहे विराट कोली की और जानेंगे कि आखिर क्या वज़ा हो सकती है कि उन्हें दोबारा भारती टीम की कमान सौप देनी चाहिए कोली का कप्तानी में बहतरीन रिकॉर्ड टीम इंडिया के सफल कप्तानों की सूची में विराट कोली का भी नाम शुमार है अगर टेस्ट में बतोर कप्तान उनके रिकॉर्ड पर नज़र डालें तो उन्हें 68 मुकाबले में से 40 मुकाबले जीतें जबकि 17 मुकाबलों में उन्हें हार का सामना करना पड़ा वहीं उनकी कप्तानी में 11 टेस्ट मुकाबले ड्रॉ रहे हैं ऐसे में उनकी कप्तानी में टेस्ट जीत का प्रतिशत 58.2 दो आज का रहा है इसके लावा वंडे और टीट वंडी में उनकी कप्तानी के रिकार्ड को देखे तो 95 वंडे और 50 टीट वंडी मुकाबले में वो टीम इंडिया के कप्तान रहे उन्होंने वंडे के 95 मुकाबलों में 65 पैचों में जीत दर्ज किये वहीं 50-320 मुकाबले में उनके नाम 30 जीत दर्ज है ऐसे में वाइट बॉल फॉर्मेट में अगर कोली के जीत के प्रतिशत देगे तो वो 7 प्रतिशत है मैदान पर पूरी तेरा आक्टिव रहते है कोली टीम इंडिया में केंग कोली को सबसे बड़ा बल्लेबास ही नहीं माना जाता बलकि वो बतार फिल्डर भी काफी चुस्त और एनर्जेटिक है विराट कोली मैदान पर पूरी एनर्जी के साथ रहते है उनने काफी रंबे समय तक टीम इंडिया के लिए तीनोई फार्मेट में कपतानी किये भले उन्हें अई सिसी टोर्ण pasture में सफलता नहीं मिल पाई लेकिन कोली की कपतानी में टीम इंडिया ने कई अथिहासी जीत दर्ज किये उनकी कप्तानी में आस्टेलिया में टीम इंडिया ने टेस्स सीरीज जीती थे ऐसा करने वाले वो पहले इश्याई कप्तान भी है ऐसे में मैदान पर जिस तरह से कोली उर्जा से भरपूर बने रहते हैं अगर उन्हें दोबारा कप्तानी दी जाए तो अपने साथी खिलारियों में भी जीत के लिए जोश भर सकते हैं कप्तानी में अनुभव का मिलेगा फाइडा हानके टीम इंडिया में कप्तानी के आप्षिन के तौर हार्दिक पांडिया, केल राहूल और जस्प्रित बुम्रा जैसे खिलारियों का नाम लिया जाता है लेकिन अगर एक्स्पिरियंस की बात है तो इनके पास उस चीज़ की कमी वहीं आपको बता दे कि जब विराट टीम इंडिया के कप्तान थे तो भारतियी टीम एक भी मुकाबला अपनी धर्ती पर नहीं हारी थी इसमें कोई दोराय नहीं है, अगर ICC की एवेंट्स को छोड़ दे तो विराट का रिकॉर्ड शांदार रहा है वहीं टीम इंडिया आज जिस दोर से गुजर रही है, वैसा विराट की कप्तानी में नहीं था जहां तक लोई शर्मा का सवाल है तो उनकी भी कप्तानी में ICC का रिकॉर्ड काफी निराशा जनकी रहा है ऐसे में विराट अब भी काफी खाबीलेत रखते कि वो टीम की कमान अपने हाथों में लेकर टीम को नई दिशार दे सके और खिलारियों में फिर से जीत का ज़स्बा जगा सके इस पर आपकी राय क्या है आप हमें कॉमेंट बॉक्स में पता सकते हैं वे रिपोल भारत पॉस्ट देए